ये क्या किया तुमने? पत्ता क्यों तोड़ा? याद नहीं? दीदी कहती हैं शाम को पत्ते नहीं तोड़ते।
नहीं तोड़ूँगा पर पहले बताओ तो क्यों?
क्योंकि शाम को पत्ते सोते हैं।
सोते हैं आँख बंद करके। ये कोई इंसान है क्या?
अरे ये इंसान नहीं तो क्या हुआ? पर इनमें जान है ये सजीव होते हैं।
इनमें जान होती है। चलो तो देखें कहाँ है ये जान।
अरे होती है जान मैंने कहा ना।
अरे कहाँ छुप गई जान? जान नहीं होती।
अरे अरे होती है जान होती है जान होती होती है।
नहीं होती जान। नहीं होती जान। नहीं होती जान। नहीं होती है।
क्यों लड़ रहे हो तुम लोग?
दीदी ये कह रही है कि पेड़ में जान होती है।
होती है दीदी जान ना।
सचिन बैठो, तुम दोनों भी बैठो यहाँ पर, चलो। पेड़ों में, पौधों में शिफाली का कहना है जान।
होती है।
नहीं होती दीदी।
सचिन तुम बताओ, जान होती है कि नहीं होती?
दीदी पेड़ों में जान होती है।
पेड़ों में जान होती है। पेड़ पौधे भी हमारी तरह सांस लेते हैं, तुम्हें पता है?
हाँ दीदी।
तो वो सजीव कहलाते हैं। अब ये बताओ, सजीव चीजों को तुम लोग कैसे पहचानोगे? पहचान सकते हो?
नहीं दीदी।
मैं बताऊं कैसे पहचाने?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
ठीक है, बहुत ही आसान है इनको पहचानना। अब जैसे तुम्हारा नाम शिफाली है तो हम तुम्हें दूर से पहचान जाते हैं कि वो शिफाली आ रही है, है कि नहीं?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
तो अब हम सजीव चीजों को कैसे पहचाने? देखो, सजीव चीजें जो होती हैं ना, वो हमारी तरह, तुम्हारे और मेरी तरह सांस लेती हैं, ठीक है? तुम लोग दिन में खाना खाते हो?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
ये लोग भी सुबह, दोपहर, शाम सब टाइम खाना खाते हैं, ठीक है? ये लोग खाना खाते हैं, सांस लेते हैं, और हम लोग पहले बच्चे होते हैं फिर बढ़ते हैं, है कि नहीं?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
तो पेड़ भी हमारी तरह बढ़ जाते हैं और फिर एक दिन नष्ट हो जाते हैं।
पर दीदी हमने इन्हें आज तक ऐसा कभी करते नहीं देखा, ना सांस लेते ना बढ़ते।
अच्छा, तुमने कभी भी पेड़ को बढ़ते हुए नहीं देखा?
नहीं देखती।
नहीं दीदी।
तुम्हारे तुम्हारे गमले में जो छोटा सा पौधा होता है, कभी तुमने उसे बढ़ते हुए नहीं देखा?
हाँ देखा तो
हाँ
देखा है ना?
है।
उससे देखा दीदी।
देखा है, देखा। देखो, उसको तो बढ़ते हुए हम सब देखते हैं, पर अब बात आती है भोजन की। तुमने उसे भोजन करते हुए नहीं देखा ना?
नहीं
नहीं
नहीं दीदी।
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 अच्छा, पहले ये बात बताओ मुझे कि भोजन में हम और तुम तो काफी चीजें करते हैं, जैसे चावल, दाल, रोटी, सब्जी, पर पता है तुम्हें पेड़ पौधे क्या भोजन करते हैं?
हम पता है?
हाँ, तुम बताओ सचिन।
धूप छाँव
धूप,
हवा धूप छाँव हवा।
बहुत बहुत अच्छे। इसने बताया धूप,
छाँव हवा।
छाँव हवा। हवा।
हवा। ठीक है, धूप, छांव और हवा, तीन चीजें हो गई। पर इसके अलावा भी हम लोग पेड़ पौधों को कुछ और भोजन में देते हैं।
दीदी दीदी मैं बताऊँ?
बताओ।
पानी। और खाद।
पानी और खाद। ठीक है, तो इससे मिलके हम पौधे को पाँच चीजें देते हैं।
पाँच चीज़ देते हैं।
पहली है
धूप
छाँव
हवा पानी।
खाद।
खाद, और जब उसको ये भोजन मिल जाता है तो वो हमारी तरह बढ़ जाता है।
अच्छा जैसे हम जब खाना नहीं खाते तो कमज़ोर वैसे ही।
हाँ, जैसे अगर हमने खाना नहीं खाया तो हम कमजोर हो जाते हैं ना, तो उसी तरीके से अगर पेड़ पौधे को भी हम लोग खाना ना दें समय पे तो वो कमजोर हो जाता है और फिर बीमार भी हो जाता है।
पर दीदी हमने इन्हें सांस लेते तो कभी भी नहीं देखा।
सांस लेते नहीं देखा? मैं दिखाती हूँ तुम्हें।
हाँ दीदी।
दिखाऊं?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
सचिन जल्दी से जाओ, जरा वो टहनी उठा के तो लाना। हाँ, ये देखो, इसको थोड़े और पास से देखो। और ये इसलिए सूख गया है क्योंकि इसे समय पे भोजन नहीं मिला।
दीदी जो चीज़ें प्रकृति नहीं बनाती वो?
हाँ, देखो, जो प्रकृति नहीं बनाती उसे प्रकृति द्वारा बनाए गए इंसान बनाते हैं। हमें किसने बनाया? प्रकृति ने। और हम बनाते हैं कुछ ऐसी चीजें जो प्रकृति ने नहीं बनाई। अब देखो, ये पेपर देख रहे हो?
वो क्या होता है?
हाँ दीदी।
हाँ।
पर तुम्हें पता है किससे बनता है?
हाँ दीदी ये लकड़ी से बनता है।
किससे बन? लकड़ी से बनता है।
ये मेज कुर्सी ये भी हम
बात मेज, हाँ मेज, कुर्सी, ये सब हम लोग अपने आराम के लिए बनाते हैं, ठीक है।
हाँ।
और ये सब चीजें क्या होती हैं पता है?
हाँ दीदी निर्जीव चीज़ें।
ये सब निर्जीव होती हैं। तो अब तुम लोग को समझ में आया कि निर्जीव चीजें क्या होती हैं और सजीव चीजें क्या होती हैं?
हाँ दीदी।
हाँ दीदी अब हमें अच्छे से समझ में आ गया।
हम्म, अच्छे से तो समझ में आ गया। तो बताओ, ये जो है ये क्या है?
बोतल
बोतल।
ये है बोतल, और इसमें हम क्या भरते हैं?
पानी।
पानी
अब ये बताओ, इस बोतल में जिसमें पानी भरा हुआ है, ये सजीव है कि निर्जीव?
दीदी मैं बताऊँ दीदी मैं बताऊँ।
निर्जीव दीदी।
हाँ बोलो बोलो बोल।
निर्जीव।
पार्थ तुम बताओ, ये निर्जीव क्यों है?
क्योंकि इसे हम लोगों ने बनाया है।
अच्छा, इसे हम लोगों ने बनाया।
सांस भी नहीं लेते मगर ये दीदी।
और ये खाना भी नहीं खाते।
सांस भी नहीं। बाप रे, ये सब इतना काम नहीं करते, इसीलिए ये निर्जीव हैं।
निर्जीव हैं।
अच्छा पार्थ, जल्दी से दौड़ के वो खिलौना उठा के लाओ।
हाँ दीदी।
ये देखो, आ गया खिलौना।
बताओ ये क्या है? भाऊ भाऊ।
निर्जीव डॉग कुत्ता।
डॉग। ये है एक कुत्ता और ये है निर्जीव।
निर्जीव।
पर जो असली कुत्ता होता है वो निर्जीव होता है क्या?
नहीं दीदी
नहीं दीदी।
तो ये निर्जीव तो ये क्यों निर्जीव है फिर?
दीदी उसमें जान होती है। क्योंकि दीदी इसे
क्योंकि ये खिलौना है।
है।
खिलौना और इसे हम लोगों ने बनाया है।
और ये सांस नहीं ले सकता और कुछ खाता नहीं है।
बिल्कुल। और कुछ खाता नहीं।
और ये बढ़ता भी नहीं है।
इसीलिए ये जो है निर्जीव है, पर जो असली कुत्ता, असली डॉग होता है, वो जो होता है वो सजीव होता है। तो जो नदी होती है वो सजीव होती है कि निर्जीव होती है?
दीदी निर्जीव।
सजीव सजीव नहीं।
वो नहीं, वो सजीव होती है।
दीदी पर कैसे?
वो ऐसे कि उसमें होती हैं मछलियाँ, है कि नहीं?
हाँ दीदी हाँ।
तो मछलियाँ उसमें रह के सांस लेती हैं, तो
हाँ।
हाँ।
अगर वो निर्जीव रहेगी तो मछलियाँ सांस कैसे लेंगी?
हाँ। हाँ दीदी।
हाँ दीदी।
उस वही पानी पी के हम लोग जिंदा रहते हैं, है कि नहीं?
और दीदी उससे उसे खेतों में भी डाला जाता है।
खेतों में डाला जाता है और जो हम लोग भोजन करते हैं, जो अनाज होता है, उसमें भी हम क्या डालते हैं?
है। उसमें भी डाल पानी।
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 अच्छा ये बताओ, खेतों में तुमने देखा होगा कि लोग पानी डालते हैं, ठीक है?
हाँ।
हाँ दीदी।
अपने घर में तुम लोग पौधों में पानी डालते हो, तुम ये बता सकते हो कि इसको क्या बोला जाता है पौधों में पानी डालने को?
हाँ दीदी।
दीदी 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 सिंचाई।
हाँ हाँ बताओ। बिल्कुल सही, सिंचाई बोला जाता है पौधों में या खेतों में पानी डालने को।
पानी डालना।
अब सोचो, कभी बारिश में बिना छाते के जाओगे तो क्या होगा?
भीग भीग जाएँगे।
दीदी भीग जाएँगे हम लोग।
भीग जाओगे, जुकाम हो जाएगा, बीमार हो जाओगे। तो अगर छाता नहीं होगा तो हम लोग बीमार हो जाएँगे, है कि नहीं?
जाएँगे।
अरे अरे अरे, मुझे ये बताओ कि इसमें बैठ, हम बैठते तो सारे इंसान हैं, तो फिर ये सजीव हुआ कि निर्जीव?
हाँ।
नहीं
निर्जीव।
निर्जीव।
निर्जीव क्यों?
दीदी क्योंकि ये सांस नहीं लेता
हाँ पता नहीं और ना ये बढ़ता है।
ये कुछ खाता पीता भी नहीं है।
और न इसे प्रकृति ने बनाया है,
बनाया है।
ठीक,
इसे तो हम इंसानों ने बनाया है।
तुम बच्चे तो बहुत समझदार हो, फट से समझ जाते हो मैंने जो भी समझाया। ठीक है, अब जल्दी से बताओ कि ये जो है ये क्या है?
ये थैला।
थैला।
बस्ता।
बैग, थैला, बस्ता, बैग, इतने सारे नाम, और इसका काम क्या है?
विद्यार्थियों इसमें अपनी किताबें रखते हैं।
कॉपी कॉपी किताबें
और जो बाज़ार जाते हैं वो इसमें सामान खरीद के लाते हैं।
हाँ,
लाते हैं।
तो मुझे ये बताओ कि जो हम फूल तोड़ के अपने घर में लगाते हैं वो सजीव है कि निर्जीव?
वो निर्जीव हो जाती हैं दीदी।
सजीव है। वो निर्जीव हो जाती हैं।
निर्जीव। तुमने पहले सजीव कहा था, क्यों नहीं?
दीदी मैं बताऊँ, क्योंकि देखिए जब हम लोग उसको तोड़ते हैं उसके तने से
हाँ तुम बताओ।
तो वो नष्ट हो जाती है।
तो वो नष्ट हो जाती है, वो फिर नहीं खाना खा सकती है ना ही सांस ले सकती है।
और जब वो और जब वो तने पे लगी होती है तब वो खाना भी खाती है और बढ़ती भी है।
और बढ़ती भी है।
और इसलिए वो सजीव कहलाती है।
हो जाती है।
अच्छा तुम लोग दूध सब पीते हो कि नहीं?
जी दीदी। हाँ दीदी।
हाँ दीदी। दीदी।
मन से पीते हो?
हाँ
हाँ
हाँ दीदी।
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 अच्छा दूध हमें किससे मिलता है बताओ?
गाय
दीदी दीदी गाय से।
गाय से।
गाय से मिलता है। तो गाय सजीव है कि निर्जीव?
सजीव।
सजीव।
बिल्कुल सही।
दीदी अब हमें सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया।
हाँ दीदी।
तुम्हें क्या समझ में आ गया?
कि सजीव चीज़ें क्या होती हैं और निर्जीव चीज़ें?
और निर्जीव चीज़ें।
क्या?
तो ये बताओ सजीव चीज़ों को कैसे पहचानेंगे?
दीदी सजीव चीज़ों को हम लोग ऐसे पहचान सकते हैं कि वो सांस लेती हैं।
वो बढ़ती हैं।
हैं वो खाना खाती हैं।
वो खाना खाती हैं।
और दीदी उन्हें प्रकृति ने भी बनाया होता है।
बनाया है।
हाँ।
बिल्कुल सही। तो अगली बार जब हम मिलेंगे तो मुझे बताना कि कौन कौन सी चीज़ें तुम्हारे आसपास सजीव हैं और कौन कौन सी निर्जीव हैं।